तो भाई लोग, जो बांग्लादेश वर्सेस इंग्लैंड का तीसरा ओडीआई मुकाबला है ना, ये मंडे सिक्स मार्च को 11:30 एएम मॉर्निंग से खेला जाएगा। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे पहले मैच की बात करें तो इंग्लैंड की तरफ से डेविड मलान ने शतक लगाया। दूसरे मैच की बात करें तो जैसन रॉय ने शतक लगाया। तीसरे मैच में कौन लगाएगा, क्या इन दोनों में से कोई लगाएगा या कोई तीसरा आएगा, Philip Salt, Will Jacks, James Vince या कप्तान जोस बटलर? और बोलेंगे नहीं अभी मेरी बारी है, मैं शतक लगाऊंगा। और पिछले मैच में सैम करन ने चार विकेट निकाले थे, पच्चीस छब्बीस रन भी बनाए थे। तो इंग्लैंड की तरफ से कौन से ऐसे गेंदबाज हो जो बोलेंगे आज मेरी बारी है, मैं निकालूंगा चार पांच विकेट। वहीं दोस्तों बांग्लादेश की बात करें तो वो बोलेंगे बड़ा अच्छा कंपटीशन कर रहा हो यार, कोई बोल रहा है कि मैं शतक मारूंगा, कोई बोल रहा है मैं चार पांच विकेट निकालूंगा, हमारे घर में हमारे सामने ऐसी परफॉर्मेंस करने की सोच रहे हो, हम तैयारी नहीं कर रहे हैं क्या? भले ही दोनों मैच हार गए लेकिन हम बांग्लादेश हैं, पलटवार करना जानते हैं। या फिर दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से कौन से ऐसे बल्लेबाज है जो आज के मैच में बोलेगा नहीं शतक तो मैं लगाऊंगा, या कौन सा ऐसा गेंदबाज है जो बोलेगा चार पांच विकेट तो मैं निकालूंगा। तो भाई लोग आज की वीडियो में ना हम यही जानने वाले हैं, दोनों टीमों के एनालिसिस करने के बाद ऐसे कौन से बल्लेबाज है दोनों टीमों में जब सबसे ज्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करेंगे, यानी जो सबसे ज्यादा रन ठोकेंगे, कौन से ऐसे गेंदबाज है जो सबसे ज्यादा विकेट निकालेंगे। कहां पर? Zahur Ahmed Chowdhury Stadium Chattogram में। यहां पर क्यों? क्योंकि इसी मैदान पे तो भैया मैच खेले जाना है ना। तो पिच का बिहेवियर जानेंगे और जानेंगे बिहेवियर के हिसाब से कौन से बल्लेबाज हैं जिनको यहाँ का जो बिहेवियर है पसंद आएगा, बोलेगा ओहो ऐसे बिहेवियर पे तो अपन रन बनाता ही बनाता है। और कौन से ऐसे गेंदबाज है जो बोलेंगे चट्टोग्राम की जो कंडीशन है ना अपन को भा गई, प्यार हो गई, लव you Chattogram, मैं तो चार पांच विकेट निकालूंगा। तो सोचो अगर इसका पता चल जाएगा अच्छा वो रन मारेगा, वो विकेट निकालेगा, तो फैंटेसी क्रिकेट की जो विनिंग टीम है उसे बनाने में आसानी होगी ना, बिल्कुल आसानी होगी। तो फिकर नोट, आपका भाई आज की वीडियो में आपको यही बताने वाला है। बस आपको करना क्या है, पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देखनी है और मैं आपको एक ना जबरदस्त टीम बनाकर दूंगा भी। तो इंपॉर्टेंट वीडियो है ना, तो ऐसा करते हैं फिर जल्दी से स्टार्ट कर देता हूं मैं, और आप भी ना जल्दी से भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो हूं ना हूं, कोई सेलिब्रिटी हूं ना हूं, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप ही भाई का सपोर्ट ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना कर सकते हैं ना। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दोनों टीमों की Playing XI डिस्कस करते हैं। बांग्लादेश की बात करें तो तामिम इकबाल बोलेंगे यार इतनी अच्छी टीम उतारी फिर भी मैच ना जीत रहे, तो I think कोई चेंज ना करते, फिर से अपने दिग्गज प्लेयर को मौका देते हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर को मौका देते हैं। मे बी कोई भी चेंज ना होगा, अगर होना होगा तो एक आता होगा, ज्यादा ना होगा। वहीं इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड सोच रहा होगा सीरीज तो अपने नाम पे कर ही ली है हमने, तो ऐसा करते जो बेंच पे लड़के बैठे हैं पानी सिर्फ पिला रहे हैं उनको मौका दे दिया जाता है। जैसे रेहान अहमद, रीस टेफली को भी थोड़ा सा मौका दे के देखते हैं, क्या पता बढ़िया परफॉर्मेंस कर लें और हमारे जो बेंच के प्लेयर हैं हमें उनके भरोसा हो जाए कि चलो जरूरत पड़ने पर वो तैयार बैठे हैं। लेकिन ये जो चेंज है ना वो फिफ्टी फिफ्टी है। आ, फाइनल चेंज की बात बताऊं कि इंग्लैंड में होगा या ना होगा, वो आपको मैच स्टार्ट होने से एक दो घंटे पहले मेरे Telegram पे मिलेगा। तो मेरा Telegram आपको ज्वाइन करना चाहिए इस मैच की या किसी भी मैच की सभी अपडेट के लिए। और दोस्तों ड्रीम इलेवन या फैंटेसी क्रिकेट की जबरदस्त दो तीन टीम भी तो मिलती है सभी मैचों की, कहाँ पर मेरे Telegram पे। तो जरूरी है ना मेरा Telegram ज्वाइन करना। वैसे भी जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो काफ़ी ज़्यादा फायदे में। अगर आपको भी सभी मैचों में फायदे में रहना है तो Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पर बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। और भाई लोग आपको पता है मैं कोई भी अपडेट देने के लिए कोई भी पैसा नहीं लेता, बिल्कुल फ्री में सारी चीज़ें देता हूँ। अगर मेरे नाम पे कोई पैसा मांगे तो समझ लेना वो फेक है, वहाँ से चुपचाप आपको निकल लेना है, क्योंकि मैं पैसे अपने भाई से लूंगा, आपसे लूंगा हो ही नहीं सकता यार। आप हमारे भाइयों भाइयों से बस दुआ ली जाती है, पैसे नहीं लिए जाते हैं। तो हमारे पास दोनों टीमों की Playing XI आ गई, हमने अभी डिस्कस करी थोड़ी देर पहले। अब जानते हैं इसमें कौन चलेगा कौन हो जाएगा फ्लॉप, लेकिन उससे पहले ना जान लेते हैं जो जहूर अहमद स्टेडियम है यहाँ पे जो आज का मैच होगा इसका बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, जो अभी तक मैच खेले गए उन मैचों में यहाँ पे कहानी क्या रही और उन कहानी के हिसाब से आज के मैच की कहानी क्या हो सकती है, चलो जानते हैं और सारी चीज़ों को समझते हैं। तो जहूर अहमद में अभी तक 24 ओडीआई के मुकाबले खेले गए, जिसमें से 9 मैच में टारगेट डिफेंड हुआ, 15 मैच में टारगेट चेज हुआ, यानी यहाँ के मैदान पे ज्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट चेज होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 254 दो रन, मतलब मीडियम स्कोरिंग मैच यहाँ पर होते हैं। तो बल्लेबाज और गेंदबाजों को काफी बैलेंसिंग तरीके से अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में जगह देनी होती है। वो हम आगे जानेंगे किसको लेना है किसको नहीं लेना। टारगेट चेज की बात करें तो 240 240 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 270 270 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 240 से 270 के बीच में स्कोर होगा, आप समझ जाना। अभी जो मामला ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 409 रन, जो कि टीम इंडिया के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 44 ऑल आउट, जो कि टीम जिम्बाब्वे के नाम पर है। और भाई लोग इस मैदान पे जो हाईएस्ट स्कोर चेज हुआ दो सौ छियासी रन, जिसे बांग्लादेश ने जिम्बाब्वे के सामने 2018 में गया था। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें तो यहाँ के मैदान पे 177, जिसे पाकिस्तान ने बांग्लादेश के सामने 2011 में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 200 के नीचे फर्स्ट इनिंग में 10 टाइम स्कोर बन चुका है, 200 से 249 के बीच में 5 टाइम स्कोर बन चुका है, 250 से 299 के बीच में 6 टाइम स्कोर बन चुका है, 300 या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में 3 टाइम स्कोर बन चुका है। तो भाई लोग स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद आपको ये लग रहा होगा कि यहाँ पे तो जो मैच होते कभी लो स्कोरिंग होते, कभी मीडियम स्कोरिंग होते, कभी हाई स्कोरिंग हो जाते। तो बाबू साहब इसका क्या चक्कर है? तो इसका चक्कर ये है कि यहाँ का जो सरफेस है ना वो हार्ड है, जिसकी वजह से होता है क्या, शुरू के 8-10 ओवर जो तेज गेंदबाज होते हैं ना, तो उनकी बॉल होती है दोनों तरफ स्विंग करती है, एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, तो शुरू में बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। जो टीम यहाँ पे शुरू में विकेट गिरा देती है तो भैया बाद में संभल संभल के खेलेंगे तो रन ज्यादा बनता नहीं, तो जो मैच होता है मीडियम स्कोरिंग होता है या फिर लो स्कोरिंग हो जाता है। लेकिन शुरू में जो टीम पहले बल्लेबाजी करने आती है स्विंग को झेल लिया, 8-10 ओवर के बाद जब स्विंग खत्म होती है तो जो बॉल होता है बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आता है। जो कंडीशन है, बैटिंग कंडीशन है, बाउंड्री लेंथ की बात करें 60 मीटर से 70 मीटर के इस चक्कर में जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनको एक आधा दो विकेट तो मिलते हैं, लेकिन साथ में पिटाई भी होती रहती है। तो उस कंडीशन में जो मैच होता है वो हाई स्कोरिंग मैच हो जाता है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा ना। तो कौन से प्लेयर को अपनी टीम में रखना चाहिए? बल्लेबाज की बात करें, जो शुरू में बल्लेबाजी करने आते हैं, स्विंग को झेल जाते हैं, स्विंग के सामने बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं, वैसे बल्लेबाजों को रखना चाहिए और हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना चाहिए। जो स्विंग के सामने फंसते हैं उनको ना रखें। बाकी जो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आते हैं, फिनिश करते हैं या थोड़ा सा ऑलराउंडर्स टाइप के होते हैं, साथ में गेंदबाजी करते हैं, उन बल्लेबाजों को या ऑलराउंडर्स को रख के आप उनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन कर सकते हैं। गेंदबाजों की बात करें, जो तेज गेंदबाज है, जो न्यू बॉल से गेंदबाजी करते हैं, स्विंग करवाते हैं, उनको अपनी टीम में जरूर रखें। बाकी जो डेथ में गेंदबाजी करते हैं, अक्सर जो न्यू बॉल से गेंदबाजी करते हैं डेथ में भी वही करते हैं, तो उनके विकेट निकालने के चांसेस थोड़ा सा ज्यादा रहेंगे यहाँ के मैदान पर, तो उनको रखना चाहिए। बाकी स्पिनर्स गेंदबाजों की बात करें तो सोच समझ के रखना है, ऐसे वैसे किसी को नहीं रख लेना। तो ऐसा करते हैं ना, एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं, फिर मजा भी आएगा और समझ में भी आएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे तामीम इकबाल की। तो तामीम इकबाल ने जो आखिरी के सात ओडीआई खेला उसमें दो सौ तिहत्तर बनाए। किसने? तामीम इकबाल ने। मतलब ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर सकते, इनको शुरुआत मिलती है लेकिन लंबी पारी नहीं खेल पाते। कौन? तामीम इकबाल। मतलब तीस पैंतीस चालीस रन ही बना रहे हैं, लेकिन चट्टोग्राम के मैदान पे अट्ठारह मैच खेला, फाइव नाइन टू, पांच सौ बानवे रन बनाए। किसने? तामीम इकबाल ने। मतलब यहाँ के मैदान पे रन बनाने में इनको मजा आता है और मुझे लगता है तामीम इकबाल आज के मैच में लंबी पारी खेलेंगे अस्सी नब्बे रनों के, या हो सकता है शतक भी लगा दें। तो तामीम इकबाल को अपनी टीम में रखना है, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करना है। किसको? तामीम इकबाल को। लिट्टन दास की बात करूं तो लिट्टन दास की जो अभी तक का फॉर्म है ओडीआई की बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन चट्टोग्राम का जो मैदान है इनको भी पसंद है। यहाँ पे इन्होंने आठ ओडीआई मुकाबला खेला जिसमें तीन सौ चालीस बनाए, मतलब सभी मैचों में चालीस पचास रनों की पारी खेलते हैं यहाँ के मैदान पे। मुझे लगता है आज की भी मैच में जो लिट्टन दास होंगे ना वो तेज तर्रार चालीस पचास रनों की पारी खेलेंगे, तो लिट्टन दास को भी आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी है। नजमुल हुसैन संतो की बात करें तो अभी तक जो इनकी फॉर्म रही है बहुत ज़्यादा अच्छी ना रही है और मुझे लगता है आज के भी मैच में फ्लॉप हो जाएंगे, ना चलेंगे, तो नजमुल हुसैन संतो से आज के मैच में ना हमें थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। मुशफिकुर रहीम की बात करें तो इनकी भी जो फॉर्म है बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन चट्टोग्राम के मैदान पे उन्नीस मैच खेला जिसमें पांच सौ सात रन बनाए। पहले यहाँ के मैदान पे बढ़िया परफॉर्मेंस करते थे, पिछले एक दो सालों या तीन सालों से खेले तो चट्टोग्राम के मैदान पे भी बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे। कौन? मुशफिकुर रहीम। और मुझे लगता है आज की भी मैच में ये ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आई थिंक मुशफिकुर रहीम से भी आज के मैच में हमें थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे शकीब अल हसन की बात करें, यहाँ पे जो सत्रह मैच खेला उसमें तीन सौ सतानबे बनाए, सत्रह मैच तीन सौ सतानबे बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पे थर्टी सेवन सैंतीस विकेट भी निकाले। साकिब को यहाँ के मैदान पे खेलने का काफी ज्यादा एक्सपीरियंस भी है, तो मुझे लगता है ये तीस पैंतीस या चालीस की पारी भी खेलेंगे, दो तीन विकेट भी लेके जा सकते हैं। कौन? शकीब अल हसन। तो शकीब अल हसन को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए, हो सके तो कैप्टन है वाइस कैप्टन करना चाहिए। किसको? शकीब अल हसन को। महमदुल्लाह की बात करें, जो इन्होंने आखिरी के दस मैच खेला तीन सौ उनतालीस रन बनाए। दोस्तों काफी नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं, पांचवें छठवें या सातवें नंबर पे भी कभी कभी आते हैं महमदुल्लाह, लेकिन आते हैं चालीस पैंतालीस पचास रनों की पारी खेल के चले जाते हैं। हालांकि लंबी पारी ना खेलते लेकिन चालीस पैंतालीस पचास रन बना के जाते हैं। तो आई थिंक महमदुल्लाह को हमें आज के मैच में अपनी टीम में रखना चाहिए। अफीफ हुसैन की बात करें, कमाल का टैलेंटेड बल्लेबाज है, लेकिन अभी तक क्योंकि नीचे बल्लेबाजी करने आते, जब आते हैं तेजी से रन बनाना होता है, लेकिन अभी तक तेजी से रन ना बना पाए कौन? अफीफ हुसैन। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में पचास साठ रनों की तेजी से पारी खेल सकते हैं कौन? अफीफ हुसैन। तो अफीफ हुसैन को आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। मेहंदी हसन मिराज की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 16 विकेट निकाले किसने? मिराज ने 10 मैच में 16 विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में एक दो विकेट निकाल रहे हैं। और भाई लोग मुझे लगता है आज के मैच में फिर से मेहंदी हसन मिराज को एक आधा विकेट तो मिल जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ ना थोड़ा सा महंगे साबित हो सकते हैं कौन? मेहंदी हसन मिराज। तो I think Mehdi Hasan Miraz से आज के मैच में ना हमें थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। तास्किन अहमद की बात करें तो पिछले मैच में बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करी थी तास्किन अहमद ने। पिछले एक दो सालों में जिस तरह से वापसी करी है, लगातार सभी मैचों में विकेट निकालते हैं, लाजवाब गेंदबाजी कर रहे हैं तास्किन अहमद। और मुझे लगता है आज की भी मैच में ना दो तीन विकेट निकाल सकते हो, किफायती भी होंगे कौन? तास्किन अहमद। तो I think Taskin Ahmed को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे तैजुल इस्लाम की बात करें, जिन्होंने आखिरी के पांच मैच में बारह विकेट निकाले, पांच मैच बारह विकेट, मतलब बहुत सटीक गेंदबाजी करते हैं कौन? तैजुल इस्लाम। और मुझे लगता है आज की भी मैच में एक दो विकेट निकालेंगे, किफायती भी रहेंगे कौन? तैजुल इस्लाम। तो तैजुल इस्लाम को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। इबादत हुसैन की बात करें तो इबादत हुसैन बहुत अच्छे गेंदबाज हैं, जब से आए हैं लगातार बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, लेकिन इंग्लैंड के सामने इनकी जो गेंदबाजी है ना चले। और मुझे लगता है आज की भी मैच में एक आधा विकेट तो मिल सकता है इबादत को, लेकिन थोड़ा महंगे साबित हो सकते हैं। तो I think इबादत से आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। मुस्तफिजुर रहमान की बात करें तो जो इनकी भी परफॉर्मेंस है ओडीआई में बहुत ज्यादा अच्छी नहीं चल रही, और चट्टोग्राम के मैदान पे सात मैच खेला दस विकेट निकाले, तो यहाँ पे सात मैच दस विकेट हम बहुत ज्यादा अच्छा नहीं कह सकते। और मुझे लगता है इनको भी एक आधा विकेट तो मिल जाएगा मुस्तफिजुर रहमान को, लेकिन ऐसा बोलो कि तीन चार विकेट निकालेंगे किफायती भी रहेंगे, तो I think ऐसा ना होने वाला। तो इसलिए मुझे लगता है मुस्तफिजुर रहमान से भी हमें आज के मैच में बच के रहना चाहिए। जैसन रॉय की बात करें, पिछले मैच में शतक आया, जबरदस्त खेल रहे हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं कौन? जैसन रॉय। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना चलेंगे, दस बारह पंद्रह बना के चले जाएंगे कौन? जैसन रॉय। तो इनसे ना आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे फिलिप सोल्ट की बात करें तो ओपन करते हैं, जबरदस्त परफॉर्मेंस करते हैं, लेकिन अभी यहाँ बांग्लादेश के सामने चल ना पाए। और मुझे लगता है आज की भी मैच में जो फिलिप सोल्ट है ना चल पाएंगे, थोड़ा सा फंस जाएंगे पाँच दस पंद्रह या बीस पच्चीस बना के। तो फिलिप सोल्ट से भी हमें आज के मैच में बच के रहना चाहिए। डेविड मलान की बात करें तो आखिरी के आठ मैच में 450 रन बनाए, काफी गजब की परफॉर्मेंस कर रहे हैं कौन? डेविड मलान। और दोस्तों ये स्पिन को ना बहुत अच्छे तरीके से खेलते हैं कौन? डेविड मलान। तो मुझे लगता है आज के मैच में ना ये सत्तर अस्सी की पारी खेलेंगे, तो I think इनको भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी जेम्स विंस की बात करें, पिछला मैच खेला ना चले, लेकिन जेम्स विंस जिस तरह से स्पिन को खेलते हैं, जब एक बार सेट हो जाते हैं तो लंबी पारी खेलते हैं, तो मुझे लगता है जेम्स विंस का आज के मैच में शतक आ सकता है, एक सौ दस, एक सौ बीस की पारी खेल सकते हैं या अस्सी नब्बे तो मारेंगे ही मारेंगे। कौन? जेम्स विंस। तो जेम्स विंस को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। जोस बटलर की बात करें, आखिरी के नौ मैच में तीन सौ पंचानबे बनाए किसने? जोस बटलर ने नौ मैच में तीन सौ पंचानबे। जिस तरह से पांचवें छठवें नंबर पर ओडीआई में बल्लेबाजी करने आते हैं, फिनिश करते हैं, मुझे लगता है आज की भी मैच पचास साठ रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलेंगे। कौन? जोस द बॉस। और बॉस को अपनी टीम में रखना चाहिए और हो सके तो इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना चाहिए। किसको? जोस द बॉस को। विल जैक्स की बात करें, मौका मिला चल ना पाए और मुझे लगता है आज की भी मैच में विल जैक्स ना चल पाएंगे, दस पंद्रह बीस रन बना के चले जाएंगे। तो विल जैक्स से भी आज के मैच में हमें ना थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। अगर हम बात करें मोइन अली की, तो मोइन अली पिछले मैच में काफी अच्छा फिनिश किया था, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में जो फिनिश करने आएंगे तो चालीस पैंतालीस या पचास रनों की पारी खेलेंगे और गेंदबाजी करने हो सकता आ सकते हैं तो वहां पे एक आता विकेट भी निकालेंगे। तो मोइन अली को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी सैम करन की बात करें तो पिछले मैच में काफी ज्यादा जबरदस्त बल्लेबाजी करी थी और काफी ज्यादा जबरदस्त गेंदबाजी भी करी थी किसने? सैम करन ने। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में सैम करन की ना तो बल्लेबाजी चलेगी और ना ही सैम करन की गेंदबाजी चलेगी। एक आधा विकेट मिलेगा, थोड़ा सा महंगे होंगे, तो I think Sam Curran से ना आज के मैच में हमें थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। किससे? सैम करन से। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें जोफ्रा आर्चर, अगर वो खेलेंगे जिन्होंने आखिरी के तीन मैच में नौ विकेट निकाले, जोफ्रा आर्चर खेलेंगे तो दो तीन विकेट निकालेंगे, किफायती रहेंगे, उनको अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें आदिल रशीद की, जिन्होंने आठ मैच खेला उन्नीस विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में दो तीन विकेट निकाले। मुझे लगता है आदिल रशीद फिर से आज के मैच में एक दो या तीन विकेट निकालेंगे और किफायती भी रहेंगे, तो आदिल रशीद को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी साकिब महमूद की बात करें, अगर वो खेलेंगे एक आधा विकेट मिलेगा लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, तो I think उनसे ना थोड़ा सा हमें बच के रहना चाहिए। रीस टॉफली की बात करें तो टॉफली भी खेलेंगे तो एक आधा विकेट मिलेगा लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, तो I think रीस टॉफली से भी हमें आज के मैच में बच के रहना चाहिए। मार्क वुड की बात करें, अगर मार्क वुड खेलेंगे तो जबरदस्त गेंदबाजी करेंगे, किफायती रहेंगे, दो तीन विकेट निकालेंगे, अगर वो खेलेंगे तो उनको अपनी टीम में रखना चाहिए। क्रिस वोक्स की बात करें, अगर वो खेलेंगे तो वो भी जबरदस्त गेंदबाजी करेंगे, दो तीन विकेट निकालेंगे और किफायती होंगे। अगर क्रिस वोक्स खेलते हैं तो उनको भी हमें अपनी टीम में रखना चाहिए। तो भाई लोग हमने यहाँ पे ना सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया, किन की परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। तो उम्मीद है ना इस वीडियो से आपको हेल्प मिलेगी फंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भाई लोग ये रही मेरी टीम है, जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही एनालिसिस करने के बाद बनाई है आप सभी लोगों के लिए। वो एनालिसिस अगर मैं वीडियो में करने लग जाऊंगा वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊंगा। इंपॉर्टेंट क्या है, आपको जबरदस्त टीम बनाना, जो कि मैंने बना के दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो क्या करना, कुछ भी नहीं करना, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पे टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की जो फाइनल टीम होगी ना वो मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। वैसे भी जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया वो काफ़ी फायदे में है, तो आप पीछे क्यों, अगर आपको भी सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.